नमस्कार मैं हूं शिल्पाजायन और आप देख रहे हैं GBC अपडेट आए नज़र डालते हैं हिमाचल की खबरों पर हमीरपूर सदर से विधायक आशिश शर्मा ने रवीवार को ग्राम पंचायत भगीटिव के गाउं बोला और प्लासी में आपके द्वार कारेकरम का योजन किया इस मोके पर स्थानिय ग्रामिनों ने विधायक का जोरदार स्वागत किया इस दोरान विधायक ने कहा कि जो प उखे मंत्री हमीरपूर जिला से होना गाउं के लिए गर्व की बात है और हमीरपूर के विकास को चार चांद लगेंगे उन्होंने कहा कि विधानसवा शेत्र की ग्यारवां पंचायतों में से पानी की समस्या के समाधान के लिए 40 करोड की योजना की डीपी आर तयार की ग पाने सड़क समस्या का समाधान करवाने सहीद अन्य गोश्णाओं कर विधायक निधी से राशी जारी करने का आश्वासन दिया इस दोरान विधायक ने कहा कि जनता के भरपूर समर्तन की बदौलत वै विधानसवा पहुंचे हैं और लगातार जनता के बीच में पहुंच क्या सुनना मैं समाधान करना है ताकि जनता और विधायक के बीच कोई दूरी ना हो हमीरपूर से जीवन कुमार की रिपोर्ट जो समस्या है आपने मुझे अपने गौहं से अबगत करानी है मैं यहां से बैठा हूँ जो आपका देश होगा वो मेरे लिए सर्वो परी है पहले भी काम जनता के अशीरवाद से एक मांदारी के साथ लगा रहा और आज भी शीव दिश्य से लगा हूँ मैंने चुनापों से पहले भी यह बात बोली थी कि ना तो मैं टेंशन यह तरखा के लिए चला हूँ मैरे को सिर्फ और सिर्फ जो पांच बर्शों के लिए आपना मुक्का दिया है इस पे आपकी नजरों में खरा उतरना है अच्छा काम करके जाना है ताकि आने वाले जो समय है उसमें याद किये जाए कि आपको इथा इसने काम किये राज्यपाल शिर्फ प्रताप शुकल ने शिमला के एतिहासिक कालिवारी हॉल में अखिल भारतिय कलाकार संग ध्वारा आयोजित ठाटवी व्यार्शिक अखिल भारतिय नाटक एंप नित्य वित्योगिता का समापन समारों की अध्यक्षता करते हुए कहा कि समार निर्मा जिला चंबल के उपमंडल सलूनी की भांदल पंचायत में युवक की तेश धारतियार से हत्या कर दी गई जिसका कटा हुआ शव बोरी में डाल कर नाले में पत्थरों के बीच छुपा दिया गया जिसे पुलिस ने शट विक्षत हालत में युवक का शव नाले से बरामत किया इस घटना में समुदाय विशेश की सलीमता के चलते मामले की गंबीता को देखते हुए स्पी चमबा अभिशेख यादव ने किहार पहुँचकर स्थिती का जाइजा लिया उन्होंने दोनों समुदाय के लोगों से आपसी सोहात पर करार रखने का आवान किया उन्होंने कहा कि पुलिस मामले को लेकर नियमा नुसार कानूनी कारवाई अमल में ला रही है इस मामले को लेकर दो लोगों को पूछताच के लिए हिरासत में भी लिया गया है उन्होंने मामले के निश्पक्स जाँच का भरोसा भी दिया उन्होंने बताया कि FSL की टीम ने भी दोरा कर घटना स्थल से साक्षे जुटा लिये हैं बताते चले कि मंगलवार को लापता हुए यूवक मनोहर लाल निवासी थरोली पंचायत भांदल कारशुकरवार को बोरी में डाल कर नाले में पत्रों के बीच दबाया कटा हुआ शब बरामद हुआ थ मामले में 302 IPC में मुकरमा दर्च कर लिया गया है और FSL की टीम इस्पॉर्ट विजट कर चुकी है और हम जरूरी साक्षे से जुटा रहे हैं मामले में अभी तक तीन संदिंतों को हमने टेटें किया जैंसे पूछता जारी है और कोशिश है है कि हम साइंटिफिक इंवेस् क्रिशी मंत्री चंद्रकुमार चौधरी ने ज्वाली विधानसवा शेत्र के तहट कोटला तथा रजौल पंचायत में जन्समू को संबोधित करते हुए कहा कि लोगों के स्वास्ते के साथ खिलवार करने वालों को बक्षा नहीं जाएगा उन्होंने कहा कि फार्मा कंपन सक्त कारवाई अमल में लाई जाएगी उन्होंने बताया कि प्रदेश सरकार ने कठिन वितिये स्थिति के बावजूद अपने पांच मां के कारेकाल में दैनिक भोगी कर्मियों आशावे आंगन बाडी वरकर जिला परिशद बीडी सी पंचायत प्रतिनिद्यों एम पंच चायत चौकिदारों सहीत अन्य श्रेणियों के मान देख में बढ़ोत्री करने के साथ कई काले काडे काडेनी योजनाय धरातल तक लागूग की हैं उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार ने चुनाव से पहले दस करंटियों के माध्यम से आजमन और आश्वासन किया कि कॉंग्रेस पार्टी की सरकार पूरी इमानदारी और लगन से जन जन के विकास वैक कल्यान में विश्वास रखती है उन्होंने कहा कि राज्य सरकार ने लगबग 170,000 करमचारियों को पुरानी पेंशन प्रदान करने का निड़ने कर इन करमचारियों और उनके परीजनों को भुढ़ापे का सहारा प्रदान किया है उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकारिये सुनिश्चित बनाएगी कि सभी गरंटियों को चरण बत तरीके से पूरा करने के साथ विभिन योजनाओं के माध्य में लक्षित वर्गों को समय बदलाब मिलना सुनिश्चित हो सके के बाद अपने अपसरों कहता हूँ कि अपस बजण की कताब को चीतरा पड़ो हमने ऐसे गरीव परिवारों के बच्चे जो पढ़ने पढ़ाई लखाई में अच्छे थे कोई हम भी मिस करना चाता था कोई जो है वो डॉक्टर बानना चाता है कोई जो है वो इंजिनेर बनना चाता है कोई जो है वो फार्मेसि करना चाता है और उस गृरीव आदमी के पड़ाई त नहीं है और अब हमारी सरकार ना खर्चा किया है कि किसी भी गिरीव आदमे का बंचा पढ़ाई खाय ना चाहा है सरकार पूरी पढ़ाई का खर्चा उसको देगी और जो उसको हम लोन देगे उसके ओपर एक परसेंट प्याज हो स्पिती में तामबे में ट्रेडिशनल योगा फाउंडेशन की और से आयोजित परंपरिक योग के मौन ध्यान रीट्रीट से पहले शिवीर का समापन हुआ इस शिवीर में अतिरिक्त उपायुक्त राहुल जैन ने विशेश तोर पर शिर्कत की यहाँ पर दो शिवीर आयोजित किये गए जिसमें से कुल दोसों से अधिक प्रतिभागी दुनिया के कोने कोने से पवित्र तामबे के केंदर में 20 दिनों के मौन ध्यान रीट्रीट म भाग लेने के लिए आये पहले शिवीर में 100 प्रतिभागियों को प्रतिशिक्त किया गया रीट्रीट प्रतिभागी उतरी अमेरिका दक्षिन अमेरिका एशिया यूरोप और अफ्रीका सही दुनिया के विभिन महाद विपो और देशों से आये थे ऐसे ही हिमाचल की खब देखने के लिए बने रहे जी बीसी अपडेट के साथ धन्यवाद